आँखे मानव शरीर के सबसे महत्तपूर्ण अंगों में से एक इनकी वजह से हम आसपास की दुनिया को देख पाते हैं। बढ़ती उम्र के साथ सरीर के उन अंगों में से हैं जो सबसे पहले खराब होता है। कैसे रखें अपने आँखों का खयाल जानेंगे इस वीडियो में। आँखों की रोशनी को बरकरार रखने के लिए आपको रोजाना इसकी देखवाल करने की जरूरत है। जैसे की रोजाना परियाप्त नीद लें, अच्छा खाना खाएं जिसमें परियाप्त मात्रा में वाइटमिन A, C, E, Zinc, कार्वोहाइडरेट्स और फैटी एसिड्स हो। खूब पानी पियें, पढ़ते समय ध्यान दे कि आपकी रूम में परियाप्त रोशनी हो। लंबे समय तक फोन, लाप्टॉक या टीवी देखने से बचें, बीच बीच में अपने आखों को अराम दें। जैसे की हर एक घंटे पे अपने आखों को एक से दो मिनट के लिए बंद करके डीप ड्रीधिंग एकसरसाइज करें। और फिर अपने हठेलियों को रगड़ के एक से दो बार अपनी आखों की सिकाई करें। आप अपनी आखों को कुछ अतरिक सुरक्षा देने के लिए क्या कर सकते हैं। आप अपने फोन में Vision Comfort Mode को आउन कर सकते हैं जो फोन से निकलने वाली Blue Light को रोपता है Blue Light स्क्रीन से निकलने वाली ऐसी किरने हैं जो हमारे आखों को काफी नुकसान पहुचाती हैं और Dry Eyes और Eye String जैसी समस्याओं को पैदा करती हैं अगर आप बाहर बहुत समय बिताते हैं, तो आपको UV protection वाला चस्मा पहनना चाहिए। जिन लोगों की आँखें पहले से ही खराब हैं और वो चश्मा पहनते हैं, उन्हें UV protection वाली lens यूज़ करनी चाहिए। आँखों की सबसे आम समस्याओं में से एक है dry eyes, जो या तो आपकी पलकों के परियाप्त आशू नहीं पैदा करने या आपके वातावरन से परियाप्त नमी ना मिलने के कारण हो सकती हैं। dry eyes, लालिमा, जलन, खुजली और धूंदली दृस्ति जैसे कही लक्षणों के साथ आती हैं। इसे ठीक करने का एक असान तरीका है। रात को सोने से पहले आँखों में दो से चार बूंदे गुलाब जल डालें। ये ना सिर्फ आपके आँखों को ठंड़क देगा बलकि आपकी आँखों की बाकी समस्या से भी आराम देगा। उमीद है कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि हाँ तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूले।